बीजेपी के रास्टी अधियक्ष जेपी नडड़ा ने लूग सभा को लेकर अपनी टीम की खोशना करती है नड़ा ने शनिवार को पार्टी के केंद्रे पदाधिकारियों की सूठी जारी कर दी नड़ा की टीम में नए और पुराले चेहरों का समन में बैठाए गया है चत्रिसगर के पूर्व मुख्य मंत्री रवान सिंग और राजस्थान के पूर्व मुख्य मंत्री वसुंधरा राजिक और रास्टी अधियक्ष बनाए गया है केंद्री और पाध्यक्षों के लिस्ट में यूपी से दो सासदो रेखा वर्मा, लक्ष्मी कांत बाचपाई और विधान परिशा सदसेयर तारिक मंसूर को जगा दी गई है जारकन के पूर्व मुख्य मंत्री रगुबर दास भी केंद्री पाध्यक्ष बनाए गए है संजबंदी और सुनीर बंसल को राश्ट्य महामंत्री बनाए गया संजबंदी को केंद्री टीम में शामिल कर पार्टी ने तिलांगना के लिए संदेश दिया है कैलाश विजेवर गया है, तरुन्चुंग, विनोध तवारे, अरुन सिंग को फिर से मौका मिला है सभी को फिर से महामंत्री बनाए गया है, वहीं कॉंग्रिस के दिगर जुनेता आयके अटनी के बेटे अरुन एंटिनी को राश्ट्य सच्चिव बनाए गया, एंटिनी कुछ समय पहले पार्टी में शामिल हुए थे और पूर्व से कोशा ध्यक्ष को फटाये गया है, उनकी जगा नरेश बनसल को से कोशा ध्यक्ष बनाए गया जेपी नडड़ा की 2024 के लिए टीम पूरी तरह से तयार है, चले ग्राफिक्स के जरिये आपको बताते हैं कि कौन-कौन इस टीम में शामिल हुए है जेपी नड़ा की 2024 के लिए टीम तयार केंद्रियो पाध्यक्ष रमंचिंग 36 गर्वसंदुरा राजवी राजिस्थान, रगुपरदाज ज्वारकन, सौधान सिंग मध्य प्रदेश, वेजंत पांडा ओडिसा, सरोच पांडे 36 गर्रेखा वर्मा उत्तर प्रदेश, डीके जेपी नड़ा ने पूरा एक रोडमा तयार कर दिया है वही दिलियु आद्यादेश के खिलाफ NCP अध्यक श्रदपवार के रुप को लेकर समंझताब बढ़ती जा रही है क्योंकि ये बिल सोंबार मंगलवार में से किसी एक दिन संसत के पटल पर पेश किया जाएगा लेकिन अब कहा जा रहा है कि जिस दिन ये बिल पेश किया जाएगा क्या उस दिन श्रदपवार राजसभा में मौजूद रहेंगे क्योंकि कहा तो ये जा रहा है कि जिस दिन सरकार सदन में ये बिल ने करा रही है ठीक उसी दिन पीम मोदी को पूरे में तिलक पुरुसकार दिया जाना है ये तिलक पुरुसकार श्रदपवार ही पीम मोदी को देने वाले हैं तो ऐसे में सवाल उठता है कि अर्विन के जिवाल को दिल्ली आदेश पर समर्थन की बात कहे चुके पवार का क्या रूख रहने वाला है वहीं आमादमी पार्टी चाहती है कि जिस दिन ये बिलाता है उस दिन शुर्द पवार सदन में मौजूद रहे दिली आदेश केंद सरकार को ये शक्ति देता है कि वो केंद शाष्किर प्रदेश दिल्ली में कई प्रशास्निकारियों की जिम्मवारी राज्यों के राजपाल की होगी ना कि दिल्ली के सीम की इसी सिसले में सबसे मैतुकूर्ण समुए अधिकारियों की ट्रांसफर और कोस्टिंग की पूरी जिम्मेवारी और जवाब देही राज़पाल की होगी कानुन को कायम रखने के लिए इन्दी सरकार ने उन्निस माई को राश राज़ानी दिली सरकार आदिया देश 2023 जारी किया था इसे बिलकूर समवार को गरिमत जी अभी शाह संसद में पेश करेंगे कि इन्दी सरकार को आदिश दाने की ज्रोट इसले पढ़ रही थी क्योंकि सुप्रीम कोट ने दिली सरकार की तरफ से दार किये गए एक फैसले में उनके खक में फैसला दिया था चलिए आगे बढ़ते रुख करेंगी कुछ और खबरों का बिशण गर्मी में बिना घर से कुछ खाई पे बच्चे स्कूल पहुंचे थे गर्मी और उमस की वजो से खाली पेट होनी की वजो से बच्चे भी होश हो गए बच्चे को आनल फानल में नजदी की एस्पताल में इलाज के लिए भर्ती कराए गया पूरा मामला उन्दाव जन्पत के विकास खर्ण सिकंदर पुर सिरौसी के कंपोजिट विद्याले मुमिन पुर का बताय जा रहा है वह यरदोई की सांडिला पुलिस ने ऑपरेशन ओल आउट के तेट एक अंतर राजिये चोर को गिरवतार किया है यह शातिर चोर मद्यप्रदेश का रहने वाला है पुलिस ने उसके पास सेकार के साथ नगदी और स्टांप चोरी किये हैं यह शातिर चोर सब्ताब भर पहले दिन दिहारे स्टांप बेंडर का बकसा चोरी कर फराल हो गया था जिसमें लाखों की नगदी समित स्टैंप भी मौजू थे मामले का खुलासा करते हुए S.P. राज़ेश तिवेदी ने बताया कि संदिला में सब रजिस्ट्रार आफिस के सामने से 19 जुराई को एक स्टैंप बेंडर हासिम रजा का दिदिहाड़े बकसा चोड़ी हो गया था जिसके खुलासे के लिए S.P. की निर्देश पर कई टीम में लगाई गई जिसमें उसका एक अन्य साथी भागने में सफ़र रहा जिसकी तलाश के पुलिस टीम लगी है शात्य चोड ने बताया कि वो आज उसी चोड़ी के बकसे को उठाने के लिए था तबी पुलिस ने पकड़ लिया पुलिस को मारूती एस्प्रेसो कार की तलाशी में 92,000 रुपए और 500 के 16 स्टैंप, 100 के 16 स्टैंप, 50 के 31 स्टैंप और 10 के 72 स्टैंप और 100 रुपए के 144 स्टैंप, टिकेट और एक छोटी अर्टैची बरामत की है स्टैंप राजिश की वेदी ने बताया कि संडीला के सब्रिजिस्ट्रा कारले के सामने सब्ता पर पहले एक स्टैंप फेंडर का दिद्धाडे बक्षा चोड़ी हो गया था जिसका खुलासा अपकर दिया गया है कि उननिस जुलाई को थाना संडीला में सब्रिजिस्ट्राइट कारले में एक स्टैंप फेंडर थे दिन धाड़े उनके बस्ते से एक बक्सा कोई वेक्षी चुरा ले गया था जिसमें काफी नगदी थी और स्टैंप्स थे यह बिलकुल अग्यात घटना थी जिसको की अग्यास किया गया लेकिन जबलता नहीं मिल पाई थी अब फिर इसमें आज सुचना मिले कि इससे संबंदित कुछ व्यक्ति हो सकता है कि फिर से संडीला में आये हो जिसमें तलाश की गई पुलिस फोर्स अपना मौजूद थी चेकिंग में एक मारुती कार में एक व्यक् माराजगां जिले में एक सभागार में शुक्रवार को स्वास्य भाग के द्वारा फाइलीरिया बीमारी से बचाव को लेकर बैठक का आयोजिन किया गया बैठक मुख्य चिकिस्था अधिकारी डॉक्टर नीना वर्मा के देख्षता में आहूत की गई थी बैठक में स्वास्त सिक्षा अजन प्रत्रदियों सहीत पत्रकारों ने भी हिसा लिया मुख्य चिकिस्था अधिकारी ने बताए कि 10 अगस से 24 अगस तक जिले के लोगों को फाइलीरिया की बिमारी से बचने के लिए घरगर ज़ा कर दबा दी जाएगी इस दुरान नो ने बताया कि फाइलीरिया फिलहाल लाइलाज बिमारी है दो साल से जादा उमर के किसी भी स्वास्त व्यक्ती फाइलीरिया की दबा ले सकते हैं फालेरिया की दवा साल में एक बार लेनी हैं, पांच साल तक दवा लेनी के बार इस बीमारी से हस्ते से 90 प्रतीशा तक बचा जा सकता है गर्वती महिला और गंभीत बीमारी से ग्रसित को छोड़ सबी स्वस्त लोग फालेरिय की दवाई ली सकते हैं दवाखाली पेट नहीं लेने की भी सला दी गई है बैटक में आपर मुक्य चिक्सा अधिकारी डॉक्टर आजिन्ट प्रशाद भी मौजूद रहे आज की बैटक फाइल एरिया उन्फूनल कार्योग जो की शुरू होने जा रहा है दस अगस से अठाइस अगस तर उसके संबंद में मीडिया संसिटाइजेशन को लेकर की गई था और स्वास्तेभाग की तरफ से इस बैटक में हम लोगों ने शहर के सभी पत्रगारवन्दों को आमंत्रित किया था उनको समानित किया और उन सब को फाइल एरिया के बारे में काफी जानकारी नों ने दी जिससे की जो वो लोग अगर चाहेंगे तो जन्ता को पहुंचाएंगे हमारी बात और इकड में नगड़े गम की लापरवाही सामने आई है भारी बारिश से नाले उफान पर है नालो का पानी अस्पताल के बेस्मेंट में पहुंच रहा है भारी बारिश के वज़े से मैक्सफोर्ड अस्पताल के बेस्मेंट में जल भराब हो गया बेस्मेंट में पानी पहुचने से करोड रूपे की मशिनरी खराब हो गई है साल उपराने मरीजों के रिकॉर्ड भी पूरी तरह से नश्ट हो गए है मेक्सफोर अस्पताल के संचॉलक डॉक्टर चितरंचन ने पहले भी कई बार नगर आयुक से इस बात के शिकायद कि थी लेकिन कोई ध्यान नहीं दिया गया कि बारिश होने के वज़े से पीछे से जितना भी पानी था सौकों पर आग ऐसे दाएं से बाएं से पूरी गलियां सब कुछ जल्मग थी और बेस्मेंट में तोड के बिलकुल और नीचे से हमारे यह से पानी अनश्रू हुआ और देखते देखते हमारे पूरा बेस्मेंट ह हमारा पूरा बिलकुल जल्मगन हो गया हम लगातार मदद की गुहार लगाते रहे हमने नगर निगम वालों से भी सब तरीके से कमिश्णर साब से भी हमने रिक्वेस्ट करी सब तरीके से औरों ने कहा कि हमारे पास में अभी कोई विवस्था नहीं है मईक गुरगपर स्पी के द्वारा शावन महीने और महरम की त्योहार को सडको पर निकलने वाले जलूस सकुष्ण सपन कराने के लिए सभी अधिकारियों थाना प्रभारी को निर्देश दिया गया है इसी करम में कोटवाली थाना शित्र के घोष कमपनी चराहे पर स्पी ट्राफिक श्यामदेव बिंद के नेतित में बारिकेटिंग कर रेती चौक से नखास चौक की तरफ जाने वाले जलूस में कोई किसी प्रकार की बाधान उत्पन हो उसके देखते हैं गोष कमपनी चौक पर रेती रोड जाने वाले रास्ते और कोटवाली थाना शित्र की तरफ जाने वाले रास्ते पर बारिकेटिंग कर आम जन मानस को डाइवर्ट करने का काम किया गया जिसे शित्र की जंदा को किसी भी प्रकार की दिकत ना आए और महरम की जुलूस में भी इसी प्रकार की बाधा ना आए इस तोरान मौके पर स्पीड ट्राफिक श्यामदेव बिन नगर निगम चौकी प्रभारी अश्विनी कुमार पांडे उपने रिक्षा सुरिल गुपता सहीथ हैड कॉंस्टेबल अमिताब बच्चन हैड कॉंस्ट आपको बता दें कि महरम का जुलूस निकालने को लेकर भी पूरी तरह से ट्राफिक ड्राइबॉर्ट किया गया है वहीं कासगन जिले में किन्डरों ने युवक को तालिबानी सजा दी है युवक का सिर मुलवाकर युवक को पेश्वा पिलाए गया युवक को तालिबानी सजा देने का वीडियो तेजी के साथ वारल हो रहा है पूरी घटना का वीडियो सोशल मीडिया पर तेजी के साथ वारल है पुलिस नामजद आरूप्यों के खलाब गंभी धाराओं में मुकदमा दर्ज कर लिया है पुलिस ने तीन किन्नर सई पांच व्यक्तियों को गिरबतार किया है कई गंभी धाराओं में केस दर्ज कर पुलिस ने पांचों अभिउक्त को जेल भेज दिया है थाना सहावर शित्र का ये पूरा मामला बताय जा रहा है वही और दो इसलिए में तेज रफ्तार दो बाइकों की आमने सामनी की जोरदार टककर हो गई जिसमें दोनों बाइक पर सवार दो लोगों की मौत हो गई जबकि दो लोग अंभी रुप से खायल हो गए है पुलिस्टर शवुफ को कबजम लेकर घायलों को अंभीलेस वारा सामदायक स्वासकेंदर में भर्तिकर आया जहां से डॉक्टर ने दोनों की हालत कंभीर देखते वे मेडिकल कॉलेज के लिए रेफर कर दिया है शहाबार पाली मार्क पर पाली थानश्चित्र के परेली के पास एक पच्छोल पम के पास देजरफता दुबाई को के जोरदा टक्कर हो गई थी वही हर दोए में शिराबी पती ने पतनी को मौत के खार्ट अतार दिया शुराब के लिए पैसे मांगने पर पहले भी पिटाई करता रहा है और इस बार भी पिटाई की और फिर गला दबा दिया माहिला के गले और मुह से चोट के निशान मिले हैं कासिम पुथाना श्रेतर के बस्तपुर गाउं की घटना है पुलिस नश्रप को कबजे में लेकर जाँच पड़ताल शुरू करती है और उपी पती फिलहाल फराग बताय जा रहा है राइबरेली में गंगा एक्सपस्वे के कर्मचारियों के लापरवाही से दर्दराक सड़क हादसा हो गया आपको उता दें कि यहाँ पर निर्मार में मानक विहीन गड़े की खुदाई से बनी तालाब के पानी में टूपने से किशोरी की दर्दाक मत हो गई एकिशोरी की मौस से परिवार में कोहराम मच क्या है मामला जगदपुर ठानश्रित के कस्पे का है जहां से गंगा एक्सपस्वे और बाइपास उज़र रहा है लेकिन कमपनी की करमचारी द्वारा सड़क निर्मान में मानक विहीन विहीं सा मिट्टी के खुदाई हो रही है जिसका खामियाजा एकिशोरी की अपनी जान देकर चुकाना पड़ा है वहीराय बरेली में खाना बनाते समय गैस सिलेंडर लेकेज होने से महिला गंबीर उसे जुलस कई महिला की चीफ मुकार सुन कर पती भी बचाने आया और वो भी आग में जुलस कया दोनों पत्ती पत्नी को गंबीर हालत में जलास्पताल में भट्टी कराए गया है पत्नी की हालत गंबीर होने से लखनो ट्रामा सेंटर उसे रेफर कर दिया गया मामला सलोन धाना शेतर के अंतरगत कस्पे के स्थित मोधीपूर मुहले का है जोहां मोहिनी अपने परिवार के लिए खाना मरारीत अभी गैस पाइप में लेके जोने की वज़ों से उसके कपड़ों में आग लगई मैला की चीक पकार सुनकर उसका पती भी उसे बचाने आया दोनों आग में जुलस कई जिसके बाद आनन फानन में दोनों को अस्पतार में भट्टी कराए गया राइबरेली में भीशन सड़क हादसा हुआ है जोहां पर स्कूल से बीच्पों बेकर जारेती जो कि जिसके उम्र करें सब्सक्राइब और एक दूजनाद करके बेखता जिसके उम्र कर से बाइक को बेटी बेटी की बेटी शुनाली को कोचिंग के बाद मोटर साइकल से लेकर घर जा रहे थे तभी सामनी सारी तेजरतार बलर उन्हें बाइक को जरुदा टक्तर मार दी बाइक के पर गच्चे उड़ गए और बीटी की दर्दनाग मौत हो गई कि वहीं पिता कम भी रूप से खायल है ती और जो दूदना थे करीब 34-40 परसंट जले वियो थे बाकि इनको फर्स्टेट कर देख से से सलोन से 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 रेफर किया गया था सलोन की रहने वाले थे यह लग्रवान की रहा है असिलाम धर्म के मसीहा इमाम हुस्यन की शाहदत को मातम पूशी कर मनाती है और अब कपर गाज़ीन से जहां माफिया मुक्तार अंसारी पर पुलिस प्रशासन का अकशन लगाता जा रही है जिसके तेट पुलिस प्रशासने मुक्तार की भावी फरहत अंसारी का पेट्रोल पंप कुरक कर लिया है कुरक किया गया पेट्रोल पंप मुक्तार के भाई पूर्विसासे दफजाल अंसारी की पत्नी फरहत अंसारी के नाम संचालित हो रहा था मुम्मदाबाद थाल शित्र के गौसपूर में स्थित फरहत अंसारी की पेट्रोल पंप को पुलिस ने सीज कर दिया है गैंक्सरेक्ट 14.1 के तहर्ट पुलिस पर शासन ने कुर्की की कारवाई की है मुक्तार की बिनामी संपत्य के रूप में फरहत अंसारी का पेट्रोल पंप कुर्क किया कुर्क किये गए पेट्रोल पंप की अनुमानित कीमत 1.5 करोड पर बताई जा रही है गौतर अबे मुक्तार के भाई अफजाल अंसारी एक दिन पहले ही हाई कोट से जमानत मिलने के बाद गाज़ीपूर जरजल से रिया हुए अफजाल अंसारी को पिछले 39 सप्रेल को गाज़ीपूर MPML कोट ने गैंकसर के मामने में चार साल की सजा सुनाई थी इसके बार सही वो जेल में बन थे जब कि आज ही गाज़ीपूर पुल इस पर शासने मुक्तार के खरीबी जाकर उर्फिक काभी पेट्रोल पंप कुर्क किया माना मुहम्दाबाद छेत्र में गोस्पूर गाहों में एक पेट्रोल पंप चिन्नित किया गया था जो आई एस 191 का सरगना मुक्तार अंसारी है उसके द्वारा अवेद तरीके से कमाई गई संपत्ती के द्वारा अपने परीजन जो उसके सजायाफता भाई अफजाल अंसारी की पत्ती थी उसके नाम लिया गया था उसे आज जिलाविकारी गाजीपूर के आदेशानों साथ 14-1 के अंतरगर पूर किया गया है गुजराग के जहलावार के जीवन दाइनी माने जाने वाली सुरेन नगर सुरसागर डेरी की 48 वी वार्षवे काम सभा और इसने मिलन 2023 कारेकरम लिबंडी में आजुक किया गया जब पुशुपालन में 70% से 80% खर्च पशुहार पर होता है तो अधिक दूदुदपादन के लिए पशुक के अच्छे स्वास के लिए उच्छ गुणमत्ता वाला चालों प्लत कराना बहुत में तोपूर है सुर्सागर दान भी लाउंच किया गया है सुर्सागर दान को वग्यानिक तरीके से तियार किया गया है डिरी मोवेश्य के अवशकतार सुर्सागर दान सभी प्रकार के अराज तालों खरीज और मिनरल और फैट से तियार किया जाता है गुज़ा सरकार के उब्डंडग जगदीश मकवाना लीमडी विधायक के रीट सिंग राणा ध्रागधर विधायक प्रकाश वर्मूरा दसाडी पताडी विधायक पीके परमार और सुर्सागर मिल्क प्रोड़क्ट डिरी के अर्थियक्ष बाबा भरबाड सुरेंदगर के स अगर डिरी ने अड़तालिस्मी वार्षिक शाधारन सभा लिमडी मंदी बॉल खाते ही हो जाई अने आ वार्षिक शाधारन सभा मा उजर सरकार ना पुरो के बिडिट मंत्री और लिमडी ना लोक्रिय दारसब्य मानी स्री किरिपसी राणा साइब वाज डिरी ना चेर्मे बाबलल भाई बर्वाड अंगेद्र ना दारसब्य ब्रकाश वाई वर्मोरा पाटडी ना दारसब्य अपिके परमार अब धाज दारसब्य स्रीव ने मानुभाववय उपस्तित रहा पॉडी के सत्पुरी दुधारखाल रोड पर मेक्स पिक अप दुर्गटना गरस्त हो गई दुर्गटना पट्टी मला बदलपुर के ग्राम सभार तसीला और ग्राम सभार 22 के बीच हुई है जहां गूजर खन पेजल योजना में काम करें एक जबू कश्मीर के मजदूरों से भरी एक मेक्स पिक अप दुर्गटना गरस हो गई जिसमें चालक समित तीन सवार मौजूद थे मौके पर मौजूदा शेत्रवासी, रण सिंग, नेगी, मला टसीला और तमाम लोगों ने रेस्क्यू कर उन्हें बहार निकाला है घायलों को अस्पताल में भरती कराए गया हर्दवार उड़के विकास पादिकरंण की उपाध्याइक्ष अंशूल सिग एक्षण मौन में निजरा रहे है के बाद एक बड़ी कारवाई कर रहे है हड़वार जिले में लगातार हो रही है अवेद निर्माण पर कारवाई हो रही है हड़वार उटकी विकास प्राधिकरण की टीम ने सन्यास रोट कंखल में अवेद रूप से बनाये जा रहे है वेवसाइक भबन जमारकूर और गड़वाली में अवेद द्रूप से विक्षित की जा रही है कॉलोनियों को सील कर रहे है हड़वार विकास प्राधिकरण की उपाधी है अक्ष्य अंश्रोट चिंग के नर्देश पर जले भर में लगातार की जा रही है अवेद निर्माण पर कारवाई है अवेद द्रूप से की जा रहे है तर फिर गी रिजेक्ट होगी तो और मौकी पे एक हेवी कंस्रक्शन हो रहा था तो उसकी इंफरमेशन पहले से थी तो आज जब वो नक्षा रिजेक्ट हो गया तो हम लोगों ने इस प्रॉक्टी को सीव करें लिए तो जो एक अवैद मिर्मान हो रहा था जिसकी फाइल पास नहीं थी और दुबारत फिर से रिजेक्ट हो गयते हैं और इसे के साथ फिलाल खबरों में इतना हिया बने रहिए न्यूस वाल इंटिया के साथ झाल